Welcome back friends. आज के वीडियो का टॉपिक है IPO और इस वीडियो में हम IPO को एनालाइज करना सीखेंगे। पिछले कुछ वक्त से IPO मार्केट में काफी चहल पहल है। हैप्पीएस्ट माइंड्स और रूट मोबाइल लिमिटेड का IPO आ चुका है और नेक्स्ट कुछ वीक्स में पांच और आईपीओज आने वाले हैं। बहुत शॉर्ट टाइम पीरियड में ये सारे आईपीओज आ रहे हैं, जिस वजह से हर IPO का एनालिसिस करना और फिर उसका वीडियो पोस्ट करना मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आप सभी को IPO analysis का कुछ बेसिक नॉलेज दे दूं, ताकि आप खुद किसी भी IPO का एनालिसिस कर सके और आपको किसी और पर डिपेंडेंट ना रहना पड़े। इसके लिए मैं आपको नौ ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं जिसे आपको चेक करना है किसी भी IPO में अप्लाई करने से पहले, जिसके बाद आप किसी भी IPO में अप्लाई करने का या ना करने का जजमेंट काफी इजीली ले पाएंगे। ये वीडियो मैं बिगनर्स को ध्यान में रखकर बना रहा हूं, इसलिए हर चीज को बहुत सिंपल तरह से समझाने का कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले जानते हैं कि IPO या initial public offer होता क्या है। इन सिंपल वर्ड्स, जब कोई अनलिस्टेड कंपनी पहली बार स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट होने आती है तो उसे IPO कहते हैं। IPO में कंपनी का कुछ ओनरशिप जनरल पब्लिक को मिल जाता है और इसके बदले कंपनी और कंपनी के प्रमोटर्स को कुछ फंड्स मिलते हैं। इस फंड का यूज कंपनी अपने एक्सपेंशन या डेट रीपे करने या दूसरे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में करती है। अब मेन पॉइंट्स के बारे में जानने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपको ये डिटेल्स चेक करना कहां से है। लिस्टेड कंपनीज के लिए तो हम मनी कंट्रोल या स्क्रीनर जैसे वेबसाइट्स का यूज कर लेते हैं, बट अनलिस्टेड कंपनीज के बारे में जानने के लिए आपको कंपनी का प्रोस्पेक्टस चेक करना पड़ेगा। जो भी कंपनी IPO लाना चाहती है उसे मैंडेटरी है कि वो एक प्रोस्पेक्टस जमा करे सेबी में। इस प्रोस्पेक्टस को red herring prospectus कहा जाता है। इसमें कंपनी के बिजनेस, प्रमोटर, फाइनेंशियल्स और कंपनी से रिलेटेड बाकी सभी चीजों के बारे में दिया होता है। सेबी इस प्रोस्पेक्टस को चेक करती है और अगर सेबी को लगता है कि प्रोस्पेक्टस में कुछ चेंजेस करने हैं तो कंपनी को वो चेंजेस करके दोबारा प्रोस्पेक्टस फाइल करना पड़ता है। सेबी दोबारा इसे चेक करती है और सेबी के फाइनल अप्रूवल के बाद इस प्रोस्पेक्टस को draft red herring prospectus या DRHP कहा जाता है। किसी भी कंपनी का प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करने के लिए आप सेबी की वेबसाइट www.sebi.gov.in पे जाइए। फिर टॉप में दिए फाइलिंग सेक्शन के पब्लिक इशू सेक्शन में सेकंड नंबर में दिए red herring documents filed with ROC पे क्लिक कीजिए। इस पे क्लिक करते ही न्यू पेज में आपको सारे रिसेंट आईपीओस के प्रोस्पेक्टस मिल जाएंगे।
यहाँ आप देख सकते हैं कि लिस्ट में यस बैंक का नाम भी दिया हुआ है, बट ये प्रोस्पेक्टस यस बैंक के आईपीओ के लिए नहीं, बल्कि ये यस बैंक के एफपीओ का है, जो कि लास्ट मंथ ही आया था। FPO means follow on public offer. In simple words, जब कोई ऑलरेडी लिस्टेड कंपनी फिर से न्यू शेयर्स इशू करती है तो उसे एफपीओ कहते हैं। एफपीओ के बारे में हम किसी और वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। अभी के लिए मैं रोसारी बायोटेक लिमिटेड के प्रोस्पेक्टस पे क्लिक कर रहा हूं। क्लिक करने पर न्यू पेज में प्रोस्पेक्टस ओपन होगा, जिसे आप डाउनलोड कर लीजिए। मैं इस वीडियो में रोसारी का प्रोस्पेक्टस इसलिए यूज कर रहा हूं क्योंकि मैंने इसका IPO analysis किया था और अभी इस वीडियो में हम जब इस प्रोस्पेक्टस को चेक करेंगे तो आप उस IPO analysis के वीडियो को यहां कोरिलेट कर पाएंगे और इस टॉपिक को ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। रोसारी बायोटेक लिमिटेड के IPO analysis का लिंक ऊपर इन्फो कार्ड और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगहों पर दिया हुआ है। रोसारी बायोटेक लिमिटेड का DRHP साढ़े तीन सौ से ज्यादा पन्नों का है। ज्यादातर कंपनीज का DRHP आपको 300 पेजेस से ज्यादा का ही मिलेगा। अब अगर आपको किसी कंपनी के आईपीओ में इन्वेस्ट करना है तो आपको उस कंपनी का पूरा DRHP पढ़ना चाहिए, बट प्रैक्टिकली ये सभी के लिए पॉसिबल नहीं रहता। इसलिए मैं आपको 9 ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं जिनको आपको DRHP में पढ़ना है, जिसके बाद आप किसी भी आईपीओ में अप्लाई करने या ना करने का जजमेंट काफी इजीली ले पाएंगे। प्रोस्पेक्टस में थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने पर आपको टेबल ऑफ कंटेंट शो होगा। ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है और ज्यादातर कंपनीज का टेबल ऑफ कंटेंट ऐसा ही रहेगा। इस टेबल ऑफ कंटेंट में फर्स्ट चीज जो हमें चेक करना है वो है सेक्शन 2 रिस्क फैक्टर्स। इस सेक्शन में आपको कंपनी और इंडस्ट्री से related internal, external, operational, business और बाकी सारे तरह के रिस्क के बारे में बताया जाता है। ये सारे रिस्क पॉइंट वाइज लिखे होते हैं और हर पॉइंट का डिटेल डिस्क्रिप्शन भी दिया होता है। ये सेक्शन काफी लेंदी होता है और ये सेक्शन इसलिए भी लेंदी हो जाता है क्योंकि कंपनी को सेबी के रूल्स के अनुसार काफी सारे डिस्क्लेमर्स और रिस्क डिक्लेयर करने पड़ते हैं। अब आपको करना ये है कि हर पॉइंट का हेडलाइन पढ़ना है। हेडलाइन पढ़ने के बाद अगर आपको लगता है कि इस पॉइंट के बारे में आपको और डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप नीचे दिया हुआ पूरा पैराग्राफ पढ़िए, और अगर आपको हेडलाइन पढ़ने से ही सारी चीजें समझ आ रही हैं तो फिर आप आगे बढ़ जाइए। मैंने रोसारी बायोटेक लिमिटेड के IPO analysis में आपको कंपनी और सेक्टर से रिलेटेड चार इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में बताया था। ये चारों पॉइंट्स मैंने इस प्रोस्पेक्टस के इस रिस्क फैक्टर सेक्शन से ही लिया था। इस सेक्शन में टोटल 72 रिस्क दिए हुए हैं, जिनमें से मैंने सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चार पॉइंट्स को ही वीडियो में इंक्लूड किया था और बाकियों के बारे में वीडियो में नहीं बताया था।
शुरुआत में आपको ये सारे पॉइंट्स पढ़ने होंगे और उनका डिस्क्रिप्शन भी पढ़ना होगा। फिर जब आप कुछ कंपनीज के प्रोस्पेक्टस पढ़ लेंगे और आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस हो जाएगा, फिर आप फर्स्ट लाइन पढ़ के ही समझ जाएंगे कि किस पॉइंट को आपको पूरा पढ़ना है और किसे स्किप करना है। रिस्क फैक्टर के बाद अब टेबल ऑफ कंटेंट में नेक्स्ट सेक्शन है सेक्शन थ्री इंट्रोडक्शन। इस सेक्शन में financial summary, general information, capital structure, objects of offer और बेसिस ऑफ ऑफर प्राइस के बारे में समराइज्ड फॉर्म में दिया होता है। इस सेक्शन में दिए हुए चीजों का डिटेल डिस्क्रिप्शन आपको आगे के सेक्शंस में दोबारा मिल जाएगा। एग्जाम्पल के लिए यहाँ सेक्शन थ्री में आपको समरी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन टॉपिक दिख रहा है। अब अगर ध्यान से देखें तो सेक्शन फाइव है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। इस सेक्शन में डिटेल्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिया हुआ है और इस पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का शॉर्ट समरी सेक्शन थ्री के समरी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन सेक्शन में दिया हुआ है। अब आपको सेक्शन थ्री में दिया हुआ फाइनेंशियल समरी पढ़ना है या पूरा डिटेल्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ना है, ये आप पर डिपेंड करता है। मेरा एडवाइस रहेगा कि आप पहले सेक्शन थ्री का फाइनेंशियल समरी पढ़िए और अगर फाइनेंशियल नंबर्स में आपको कुछ समझ नहीं आए तो उसके बाद आप सेक्शन फाइव में दिया हुआ डिटेल फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ सकते हैं। फाइनेंशियल समरी में कंपनी का balance sheet, profit and loss statement और कैश फ्लो स्टेटमेंट दिया होता है। अगर आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पढ़ना नहीं आता है तो आप इस चीज पे ध्यान दीजिए कि कंपनी का रेवेन्यू लास्ट कुछ ईयर्स में कितने स्पीड से ग्रो हो रहा है। इसके अलावा इसका ईपीएस किस रेशियो में बढ़ रहा है और इस चीज पे भी ध्यान दीजिए कि कंपनी पर कितना डेट है और कंपनी के इनकम का कितना पोर्शन इंटरेस्ट पेमेंट में चला जाता है। कंपनी के फाइनेंशियल्स के बाद आपको चेक करना है ऑब्जेक्ट्स ऑफ द ऑफर. इस सेक्शन में आपको ये पता चलेगा कि जो शेयर्स इशू होने वाले हैं उनमें से कितना पोर्शन फ्रेश इशू का है, यानी कि नए शेयर्स हैं, और कितना पोर्शन ऑफर फॉर सेल है, यानी कि प्रमोटर्स के द्वारा सेल किया जा रहा है। ये देखना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो अमाउंट फ्रेश इशू किए गए शेयर्स से आएगा वो कंपनी को मिलेगा और जो amount offer for sale shares से आएगा वो प्रमोटर्स को मिलेगा। प्रमोटर्स को मिलने वाले पैसे पर कंपनी का कोई हक नहीं होता और कंपनी सिर्फ उन्हीं पैसों को यूज कर सकती है जो कि फ्रेश इशू से आया है। कई बार फ्रेश इशू और ऑफर फॉर सेल के अलावा एंजल इन्वेस्टर्स भी अपना स्टेक आईपीओ में सेल करते हैं। एंजल इन्वेस्टर मींस वो इन्वेस्टर्स जिन्होंने कंपनी के शुरुआती दौर में कंपनी में पैसा लगाया था। इसके अलावा इस सेक्शन में यह भी दिया रहता है कि जो पैसा कंपनी को मिलेगा उसे कंपनी कहां और कैसे यूज करने वाली है। जैसे यहाँ रोसारी बायोटेक लिमिटेड के केस में कंपनी इस अमाउंट को अपना डेट पे करने, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स और दूसरे जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस में यूज करेगी।
इसके बाद टेबल ऑफ कंटेंट में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है बेसिस ऑफ ऑफर प्राइस। इस सेक्शन में उन फैक्टर्स के बारे में बताया जाता है जिसके बेसिस पर कंपनी ने आईपीओ का प्राइस बैंड फिक्स किया है। इस सेक्शन में कंपनी का EPS, P ratio, return on net worth, net asset value जैसी चीजें दी हुई होती हैं। और साथ ही इस सेक्शन में कंपनी का कंपैरिजन किया जाता है इसी सेक्टर की दूसरी लिस्टेड कंपनीज के साथ। इस कंपैरिजन के बेसिस पे आप ये जज कर पाएंगे कि इस आईपीओ का वैल्यूएशन कैसा है, यानी कि क्या दूसरे लिस्टेड कंपनीज के कंपैरिजन में ये कंपनी का आईपीओ महंगा है या सस्ता है। और अगर आईपीओ का प्राइस बैंड हायर रेंज में है तो कंपनी इस सेगमेंट में ये भी बताती है कि कंपनी हायर प्रीमियम का डिमांड क्यों कर रही है। और आप इसे पढ़कर ये डिसाइड कर सकते हैं कि कंपनी का हायर प्राइस बैंड जस्टिफाइड है या नहीं। इसके बाद टेबल ऑफ कंटेंट में सेक्शन 4 में कंपनी के डिटेल्स दिए होते हैं। इसमें आप अवर बिजनेस टॉपिक पे क्लिक कीजिए और इसे पूरा पढ़िए। इस सेक्शन से आपको कंपनी के बिजनेस, प्रोडक्ट पोर्टफोलियो और ऑपरेशंस के बारे में पूरा नॉलेज हो जाएगा। किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले आपको उसके बिजनेस के बारे में पता होना चाहिए और ये सारी जानकारी आपको इसी सेक्शन में मिलेगी। इसके अलावा आपको इस सेक्शन में कंपनी के revenue mix, geographical mix, plant locations, distribution network, business strategies और कस्टमर्स एंड क्लाइंट्स के बारे में भी डिटेल्स मिल जाएगा। इसके बाद आप टेबल ऑफ कंटेंट में history and certain corporate matters पे जाइए। इसमें आपको कंपनी के history, major events and milestones, subsidiaries, joint ventures और एसोसिएट्स के बारे में पूरा डिटेल मिलेगा। साथ ही कंपनी को मिले हुए अवार्ड्स एंड एक्रेडिटेशंस और कंपनी द्वारा किए गए सारे एग्रीमेंट्स के बारे में भी इसी सेक्शन में पता चलेगा। इसके बाद टेबल ऑफ कंटेंट में आपको चेक करना है अवर मैनेजमेंट सेक्शन। इसमें आपको कंपनी के मैनेजमेंट के सारे मेंबर्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। इंफॉर्मेशन जैसे कि personal details, professional details, education, age, experience, salary etcetera. साथ ही अगर लास्ट थ्री इयर्स में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में कोई चेंजेस हुए हैं तो उसके बारे में भी आपको इसी सेक्शन से पता चलेगा। इसके बाद टेबल ऑफ कंटेंट में आपको promoter and promoter group section check करना है। कुछ केसेस में ऐसा हो सकता है कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और कंपनी के प्रमोटर्स अलग-अलग हों, तो वैसे सिचुएशन में ये सेक्शन चेक करना और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें आपको कंपनी के सारे प्रमोटर्स का personal details, professional details, education जैसी चीजें मिलेंगी। साथ ही प्रमोटर्स के रिलेटिव्स के नाम और रिलेशनशिप के बारे में भी डिटेल्स रहेगा।
ये प्रमोटर सेक्शन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने से पहले सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कंपनी के प्रमोटर्स का ट्रस्टवर्दी होना। अगर प्रमोटर्स पर कोई क्रिमिनल केसेस या लीगल केसेस हो, प्रमोटर्स किसी और कंपनी में कोई और इंपॉर्टेंट पोजीशन होल्ड करते हो, प्रमोटर्स ने कभी कोई डिफॉल्ट किया हो, ऐसे सारे डिटेल्स आपको इसी सेक्शन में मिलेंगे। इसके बाद टेबल ऑफ कंटेंट में अवर ग्रुप कंपनीज और डिविडेंड पॉलिसी को आप स्किप कर सकते हैं। हालांकि ये दोनों टॉपिक्स दो तीन पेजेस के ही होते हैं, तो चाहे तो आप इस पर भी एक नजर डाल सकते हैं। नेक्स्ट सेक्शन है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। फाइनेंशियल नंबर्स के डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के लिए आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ सकते हैं। फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अलावा इस सेक्शन में सेकंड, थर्ड और फोर्थ पॉइंट्स को आप स्किप कर सकते हैं। इसके बाद मैनेजमेंट एनालिसिस एंड डिस्कशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। इसमें कंपनी के टॉप मैनेजमेंट के विजन और फ्यूचर आउटलुक के बारे में दिया होता है। साथ ही कंपनी के current and future business plans, expansion and diversification goals, financial summary etcetera के बारे में दिया होता है। इस सेक्शन में कंपनी का टॉप मैनेजमेंट कंपनी के परफॉर्मेंस को एनालाइज करते हैं और साथ ही compliances, risk, future plans etcetera के बारे में बात करते हैं। इसके अलावा टेबल ऑफ कंटेंट में दिए हुए बाकी चीजों को आप स्किप कर सकते हैं। हालांकि याद रखिए कि अगर आप किसी आईपीओ को अच्छे से एनालाइज करना चाहते हैं तो आपको प्रोस्पेक्टस को पूरा पढ़ना चाहिए। एक और इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब भी कोई कंपनी आईपीओ लाने वाली होती है तो उसकी तैयारी दो तीन साल पहले से स्टार्ट हो जाती है। कंपनी अपनी तरफ से पूरा कोशिश करती है कि कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी, ईपीएस और बाकी सारे रेशियोज काफी अच्छे नजर आएं, ताकि आईपीओ के वक्त कंपनी का हर एस्पेक्ट में परफॉर्मेंस बहुत अच्छा दिखे। बट आपको इस दिखावे से बचना चाहिए और इन नंबर्स को काफी डीपली और कंजर्वेटिव बेसिस पे देखना चाहिए। और अगर आपको कंपनी में कोई भी परेशानी नजर आती है तो आपको उसके बारे में और ज्यादा रिसर्च करना चाहिए। वीडियो के एंड में मेरी तरफ से एक फाइनल टिप, अगर आप किसी आईपीओ में अप्लाई करने वाले हो तो हमेशा लास्ट डे में ही अप्लाई करें, क्योंकि तब तक आपको ये पता चल जाएगा कि फर्स्ट टू डेज में आईपीओ को कैसा रिस्पॉन्स मिला है और आईपीओ का सब्सक्रिप्शन स्टेटस कैसा है। इसके अलावा अगर आप लास्ट डे में आईपीओ में अप्लाई करने वाले हों तो मेरा आपसे ये सजेशन रहेगा कि लास्ट डे में दोपहर एक बजे से पहले ही अप्लाई कर दें, क्योंकि डिफरेंट ब्रोकर्स और बैंक्स का डिफरेंट स्क्वायर ऑफ टाइम होता है। और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि कई बार लास्ट डे पे एप्लीकेशन विंडो एंड टाइम के पहले ही क्लोज हो जाता है। इसलिए to be on safe side आप एंड टाइम का वेट ना करें और लास्ट डे पे दोपहर एक बजे के पहले ही अप्लाई कर दें। चलिए फ्रेंड्स, तो इसके साथ ही मैं इस वीडियो को एंड करता हूं। आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो में कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीक किसी और टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye.